नमस्कार, आप देख रहे हैं ABNN news. मैं हूं आपके साथ मनीषा झा। देश की सबसे पुरानी राजनीतिक पार्टी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने मंगलवार को अपना एक सौ तैंतीसवां स्थापना दिवस मनाया। इस दौरान कांग्रेस के अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी ने ध्वजारोपण किया और पार्टी के झंडे को सलामी दी। हालांकि ध्वजारोपण के दौरान झंडा नीचे गिर गया। इसके बाद कांग्रेस सेवा दल के कार्यकर्ताओं ने फिर से पूरी प्रक्रिया को दोहराया और दूसरी बार में सोनिया गांधी के नेतृत्व में ध्वजारोपण उचित तरीके से संपन्न किया गया। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली स्थित कांग्रेस के दफ्तर में आयोजित इस कार्यक्रम में कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी, महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा, पूर्व रक्षा मंत्री ए के एंटनी समेत कई नेता मौजूद रहे। ध्वजारोपण के पहले कांग्रेस नेताओं और कार्यकर्ताओं ने राष्ट्रगीत वंदे मातरम गाया और विजयी विश्व तिरंगा प्यारा का गायन हुआ, जिसके बाद कार्यक्रम का समापन राष्ट्रगान के साथ हुआ। ध्वजारोपण के बाद कांग्रेस की अंतरिम अध्यक्ष ने एक वीडियो संदेश भी जारी किया। इसमें उन्होंने कहा कि देश विरोधी, समाज विरोधी हर ताकत के खिलाफ कांग्रेस मजबूती से लड़ेगी। इसके साथ ही पार्टी किसी को देश की बुनियाद कमजोर करने की इजाजत नहीं देगी और कांग्रेस हर संघर्ष, हर कुर्बानी के लिए तैयार है। सोनिया ने कहा कि आज हम अपने संगठन के आदर्शों, मूल्यों और सिद्धांतों के लिए खुद को फिर से समर्पित करते हैं। साथ ही वे कहती हैं कि हमारी गंगा जमुना संस्कृति को मिटाने की कोशिश हो रही है। देश का आम नागरिक असुरक्षित महसूस कर रहा है। लोकतंत्र व संविधान को दरकिनार किया जा रहा है। ऐसे में कांग्रेस चुप नहीं रह सकती।
हमारी विरासत गंगा जामुनी संस्कृति को मिटाने की नापाक कोशिश हो रही है। देश का आम नागरिक असुरक्षित और भयभीत महसूस कर रहा है। लोकतंत्र और संविधान को दरकिनार कर तानाशाही चलाई जा रही है। ऐसे वक्त में कांग्रेस चुप नहीं रह सकती। देश की विरासत को किसी को भी नष्ट करने की इजाजत नहीं देगी।
तो फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी और अहम खबरों के लिए बने रहिए ABNN news के साथ।